जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका microsoft excel के इस क्लास में। दोस्तों, आज हम microsoft excel के बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में जानने वाले हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। ये जो आपको फॉर्मेट दिख रहे हैं, जिसमें एक स्टॉक रिपोर्ट बना हुआ है, यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखे गए हैं, कुछ नंबर्स है, कुछ डेसिमल पैलेस है। हम इसे हिडन करना सीखेंगे पार्टिकुलर अलग-अलग स्टाइल से। सबसे पहले हम डाटा को क्या कर लेते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं परफेक्ट तरीका से। डाटा सेलेक्ट करने के बाद हमें जाना है इस नंबर के पास फॉर्मेट सेल ऑप्शन पे। यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे एक कस्टम का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ से कस्टम ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से एक जनरल ऑप्शन दिखेगा, इसको आपको हटा देना है, यानी कीबोर्ड का बैक स्पेस प्रेस करेंगे, ये आपका यहाँ से हट जाएगा, या फिर डिलीट बटन से भी हटा देंगे। हटाने के बाद यहाँ पे तीन बार सेमी कॉलन टाइप करेंगे और टाइप करने के बाद जैसे आप ओके बटन पे प्रेस करेंगे, आप अपने पेज में देखेंगे कि जितने सारे भी टेक्स्ट हैं आपके सारे के सारे गायब हो चुके हैं, यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहे हैं, सब कुछ नॉर्मल है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, फिर से सारे टेक्स्ट को लाने हैं तो आप उस एरिया को सेलेक्ट करेंगे, फिर से इसी नंबर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से कस्टम पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन बार सेमी कॉलन दिखेगा, इसे आप यहाँ से साइड करके ओके कर देंगे तो फिर से यहाँ पे सारे के सारे डिज़ाइन आपको यहाँ पे दिखने लगेंगे। तो ये होता है कि आप यहाँ से डिज़ाइन को चेंज कर सकते हैं। अब देखते हैं अगला वर्क। फिर से हम डाटा को क्या कर लेते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद फिर जाते हैं नंबर ऑप्शन पे। नंबर पे जाने के बाद कस्टम में जाते हैं। कस्टम में जाने के बाद यहाँ से जो टाइप दिख रहा है जनरल, इसको हटा देंगे। हटा देने के बाद यहाँ से हम हैश का सिंबल देंगे। हैश सिंबल देने के बाद दो बार सेमी कॉलन को टाइप करेंगे और फिर करेंगे ओके। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कि ये जो मेरा डेसिमल पैलेस था यहाँ पे, वो मेरा यहाँ पे हिडन हो चुका है डेसिमल पैलेस। अगर हम इसे कंट्रोल जेड करते हैं या फिर फिर से हम इस डाटा को सेलेक्ट कर लेते हैं, देन सेलेक्ट करने के बाद नंबर पे जाते हैं, कस्टम में जाते हैं और हैश के बाद दो बार सेमी कॉलन दिए, इसको हटा करके ओके करेंगे तो यहाँ देखिए डेसिमल पैलेस मेरा दिखाई देगा। फिर से हम डाटा को क्या कर लेते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं, फिर जाते हैं नंबर ऑप्शन पे, फिर क्लिक करते हैं कस्टम पे, फिर यहाँ से जनरल को क्या कर लेते हैं, हटा लेते हैं और यहाँ पे दो बार मात्र सिर्फ सेमी कॉलन टाइप करके और हम ओके करते हैं तो आप देखेंगे आपके पेज से जो नंबर्स हैं वो हाइड हो जाएंगे और टेक्स्ट आपको यहाँ पे दिखाई देता रहेगा। तो नंबर हिडन करने के लिए, नंबर हाइड करने के लिए दो बार सेमी कॉलन आप यूज कर सकते हैं। फिर से दिखाने के लिए नंबर पे जाएंगे और इस दो बार सेमी कॉलन को हटा करके जैसे ओके करेंगे फिर नंबर आपका दिख जाएगा। फिर से हम उसी जगह पे जाएंगे, फिर कस्टम में जाएंगे, फिर से हम यहाँ से जनरल ऑप्शन को हटा देते हैं और एक बार हम हैश प्रेस करेंगे और तीन बार हम सेमी कॉलन देंगे। देन ओके बटन पे अगर हम क्लिक करेंगे तो आप अपने पेज में देखेंगे कि आपका जो है टेक्स्ट जो लिखा हुआ है वो गायब हो जाएगा, यानी हिडन हो जाएगा जो भी टेक्स्ट था, और सिर्फ और सिर्फ नंबर यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। फिर से डाटा लाने के लिए आपको जाना है इसी ऑप्शन पे और यहाँ से इस डाटा को हटा देना है जो भी आपने हैश के साथ लिखा सेमी कॉलन, और ओके कर देना है तो फिर सारे टेक्स्ट आपको दिखाई देंगे।
और पार्टिकुलरली इन सारे चीज़ों को भी हाइड कर देना हो तो डायरेक्ट नंबर पे जाइए, कस्टम पे जाइए, जनरल को यहाँ से हाइड कीजिए और सिर्फ तीन बार सेमी कॉलन को टाइप कीजिए और ओके कर लीजिए। आपके पेज में कुछ भी दिखाई नहीं देगा, सारे चीज़ हाइड हो जाएंगे। फिर कंट्रोल जेड करें या फिर जाकर नंबर में उसी जगह से और उन चीज़ों को हटा दे कस्टम में जाकर के, तो फिर सारे चीज़ आपको दिखाई देने लगेंगे। दोस्तों इस तरह से microsoft excel में कोई भी डाटा को हिडन कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए और घर बैठे अगर कंप्यूटर सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।